Channel dheerajvermaacc में आपका स्वागत है। देखते हैं class eighth exercise2b। ये अब ये कौन सी एक्सरसाइज आ गई, exercise2b। तो पहला सवाल कह रहा है गुणनखंड विधि से निम्नांकित के वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो पहला है सतहत्तर चौवालीस, सेकेंड है ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ। तो सतहत्तर चौवालीस का जब हम वर्गमूल ज्ञात करते हैं वो भी किस विषय से, गुणनखंड विधि से। तो देखिए सबसे पहले तो हम दो से काटेंगे। सबसे पहले हमेशा दो से ही काटा जाता है, फिर जब दो से ना कटे तब तीन से काटा जाता है, उसके बाद चार पाँच छः यानी सीरियल से चला जाता है। तो आप दो से बात करते हैं तो देखिए दो से तभी कटेगा जब लास्ट में कौन सी संख्या होनी चाहिए, जीरो हो या फिर दो हो या फिर चार हो या फिर छः हो या फिर आठ हो। अगर ये संख्या लास्ट में है तो दो से कट जाएगा। तो लास्ट में कितना है, चार, यानी दो से कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कौन सी संख्या लिखी जाती है, ठीक, जो बहुत कमज़ोर बच्चे हैं वो कंफ्यूज रहते हैं, यहाँ पर कौन सी लिखी जाती है, दो तिया छः। अब देखिए अच्छे से समझना, दो से भाग देना है, ठीक, सतहत्तर चौवालीस को, तो सबसे पहले लिखेंगे दो तिया छः। तो ये जो यहाँ लिखा जाता है वहीं पर या, वो यहाँ पर लिखा जाता है दो तिया छः, यानी यहाँ पर देखिए कितना लिखा है सात, और जबकि दो तिया छः हुआ तो कितना बचा, एक बचा। फिर उतारेंगे संख्या सात, तो देखिए यहाँ पर भी समझिए दो तिया कितना हुआ छः, तो इसमें कितना बच गया एक, तो ये कितना हो गया सत्रह। अब सत्रह के लिए पहाड़ा पढ़ेंगे दो अठ सोलह, देखिए यहाँ पर भी दो अठ सोलह, अब कितना बचा एक, तो यहाँ पर देखिए दो तिया छः, एक बचा था सत्रह हो गया था, फिर दो अठ सोलह, फिर कितना बचा इसमें एक, तो अब ये कितना हो गया चौदह, तो दो सत्ती चौदह, दो सत्ती चौदह, यहाँ पर चार उतारेंगे, दो सत्ती चौदह गया कट। आप कौन उतारेंगे संख्या चार, दो दूना चार, यानी ये गया कट। अब समझ गए कौन संख्या लिखी जाती है, ये वाली लिखी जाती है। दोबारा समझिए, दो से जब भाग देंगे तो ये सात लिखा है, तो दो तिया, दो तिया जितनी बार पहाड़ा पढ़ेंगे वो यहाँ लिखा जाता है, और जो पहाड़ा पढ़ने के बाद संख्या आती है वो मन में रखी जाती है। देखिए दो तिया छः, तो छः तो कहीं लिखेंगे नहीं, लेकिन बस ध्यान रखेंगे दो तिया छः, तो इसमें कितना बच गया एक, तो यहाँ जाएगा वो हो जाएगा सत्रह, दो अठ सोलह, इसमें फिर देखिए सत्रह हो गया, तो सत्रह तो पहाड़ में आता नहीं, तो दो अठ सोलह, तो इसमें बच जाएगा एक, तो अब कितना हो गया चौदह, तो दो सती चौदह, अब ये चौदह तो कट गया, अब बचा कितना चार, दो दूना चार। अब देखिए फिर समझिए अच्छे से, अब लास्ट में कितना है दो, तो देखिए दो से कट जाएगा ना। अब देखिए दो से जब काटेंगे तो दो यक्कम दो, इसमें कितना बचेगा या नहीं बचेगा, बचेगा। कितना बचेगा, देखिए दो यक्कम दो, तो दो हमने बताया ना, तो इसमें कितना बच जाएगा एक, तो यहाँ पर नौ नहीं हो जाएगा, यहाँ पर लिखा जाता है तो कितना हो जाएगा अट्ठारह, दो नाम अट्ठारह, ठीक। या देखिए उन्नीस दूना अड़तीस ही हो गया, अब इतना तो गया कट, दुनाम अठारह, अब इसमें कुछ तो बचा नहीं, अब बचा, अब है सात हमारे पास, तो दो तिया छः, तो सात कट जाएगा, नहीं कटेगा, बचेगा इसमें कुछ, दो तिया छः यानी बच गया एक, तो कितना हो गया बारह, दो छाक बारह। फिर देखते हैं, बात करते हैं जब दो से काटेंगे तो देखिए उन्नीस लिखा है ना, तो दो नाम दो नवा अट्ठारह, तो इसमें बचेगा कुछ, उन्नीस में से अठारह गया कितना बच जाएगा एक, तो यहाँ पर लिखेंगे तो कितना हो गया अब ये तेरह हो गया, तीन एक चार नहीं हुआ, यहाँ पर लिखा जाता है तो कितना हो गया तेरह, तो दो छाक बारह, तो यहाँ तेरह था ना, तो एक फिर भी बच गया, तो कितना हो गया अब सोलह, दो आठ सोलह। फिर देखिए हमारा आठ है लास्ट में, यानी दो से भी कट जाएगा, तो दो से फिर जब करेंगे तो नौ लिखा है, यहाँ कितना लिखेंगे चार लिखेंगे, दो चक्कू आठ, तो इसमें कुछ बच गया ना, एक बचा, तो यहाँ पर लिखेंगे कितना हो गया सोलह हो गया, दो आठ सोलह, पूरा पूरा कट गया ना, सोलह था सोलह कट गया। अब कितना बचा आठ, दो चक्कू आठ, अब फिर दो से कट रहा है हमारा, तो देखिए दो दूना चार, दो चक्कू आठ, दो दूना चार। अब देखिए दो से कट रहा है, दो एक कम दो, दो दूना चार, दो एक कम दो। अब संख्या हमारी 121, कितनी है 121। ये किसके पहाड़े में आती है, देखिए तीन से तभी कटेगा जब इनका जोड़ तीन से कट जाए, तो एक और दो तीन और एक चार, तो चार जो है वो क्या तीन से कटेगा, नहीं कटेगा। फिलहाल ये ग्यारह से सिर्फ कट कटेगा, ना सात से कटेगा, ना पाँच से, ना नौ से, किसी से नहीं कटेगा। अब देखिए ग्यारह का पहाड़ा पढ़ने जा रहे हैं, ग्यारह का पहाड़ा 121 में, तो देखिए ग्यारह एक कम ग्यारह, ठीक, मन में याद रखना। देखिए ग्यारह एक कम, जो जो पहाड़ा पढ़ते हैं ग्यारह एक कम ग्यारह, तो यहाँ पर ग्यारह मन में है, तो देखिए बारह में से ग्यारह गया, कितना बचा, एक बचा। और जब एक बचा तो कहाँ लिखेंगे, यहाँ पर। अब ग्यारह हो गया, ग्यारह कम ग्यारह, फिर ग्यारह से भाग देंगे तो ये हमारा गया कट। अब वर्गमूल ज्ञात कैसे करते हैं, तो देखिए अच्छे से समझना, ये लिखा गया है सतहत्तर चौवालीस, और ये है सारे इसके गुणनखंड, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर ग्यारह गुणे ग्यारह। तो ये सारे के सारे क्या है इसके गुणनखंड हैं। और जब वर्गमूल हम ज्ञात करेंगे यानी सतहत्तर चौवालीस, ये निशान है वर्गमूल का, ठीक। तो जब इसका वर्गमूल ज्ञात करेंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह, ठीक, ये है इसके गुणनखंड। और इधर वर्गमूल का निशान लगा, इधर वर्गमूल का निशान लगा। तो जब इधर वर्गमूल का निशान गायब करते हैं तो जो जोड़ा बना के बाहर लाते हैं, तो ये इसमें से दो आएगा, इसमें से दो आएगा, इसमें से दो आएगा और इसमें से ग्यारह आ जाएगा। तो आंसर हो जाएगा दो दूना चार दूनी आठ और ग्यारह अठे अट्ठासी। अब जो अट्ठासी आंसर आया तो यहाँ पर उत्तरमाला में जब देखते हैं तो वो होता है प्लस माइनस, प्लस माइनस। ये क्यों होता है अच्छे से समझना।
प्लस माइनस क्यों होता है? तो प्लस माइनस का कारण ये होता है, देखिए जब हम 25 का वर्गमूल निकालेंगे, ठीक, तो देखिए पाँच का आएगा आंसर हमारा पाँच, क्योंकि पाँच का जो वर्ग होता है वो होता है पाँच गुणे पाँच यानी पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल होता है पाँच, और माइनस पाँच का जो स्क्वायर होता है वो भी हमारा होता है पच्चीस ही, ठीक, ये भी कितना होता है पच्चीस ही। तो जो पच्चीस का वर्गमूल है, देखिए पच्चीस का वर्गमूल पाँच है और पच्चीस का वर्गमूल माइनस पाँच है, तो पच्चीस का जब वर्गमूल निकालेंगे तो इसीलिए लिखा जाता है प्लस माइनस, ठीक, पाँच, तो इसीलिए ये प्लस माइनस का अट्ठासी आ जाएगा। अब बात करते हैं ग्यारह छः सौ चौंसठ की। तो देखिए इसको भी अच्छे से समझना, दो से कट जाएगा ना, दो से जब काटेंगे दो पंचे दस, तो इसमें कुछ बचेगा ना, एक बचेगा, तो ये कितना हो जाएगा सोलह, दो अठ सोलह, कट गया ना। अब ये कितना है, अब इसमें बचा तो था नहीं, तो ये छः है, तो दो तिया छः, फिर इसमें कुछ नहीं बचा, अब दो दूना चार। अब देखते हैं दो से काटने पर, तो आ जाएगा दो दूना चार, यानी ज़्यादा पहाड़ा ना हो, दो तिया छः ज़्यादा हो जाएगा, दो दूना चार, तो इसमें कुछ बच जाएगा, एक बचेगा, तो ये कितना हो जाएगा अट्ठारह दूना अट्ठारह, कट गया पूरा, दो नाम अठारह, अब तो कुछ नहीं बचेगा ना, अठारह था दो नाम अठारह हो गया। अब तीन है तो दो एक कम दो, कितना बच जाएगा इसमें, दो एक कम दो यानी एक बच जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा बारह, दो छाक बारह। फिर दो से काटेंगे तो दो एक कम दो, कट गया ना पूरा पूरा, अब बचेगा तो नहीं, दो एक कम दो, अब ये कितना है नौ, तो नौ उन्नीस तो नहीं होगा, नौ है, तो दो चक्कू आठ, अब इसमें बचेगा एक बचा, तो ये कितना हो गया ग्यारह, दो पंचे दस, फिर इसमें एक बच गया तो कितना हो गया सोलह हो गया, दो आठ सोलह। फिर दो से काटेंगे तो आ जाएगा दो सत्ती चौदह, यानी ये चौदह तो पूरा कट गया। फिर पाँच को जब उतारेंगे तो दो दूना चार, तो पाँच लिखा था और आया कितना दो दूना चार, तो एक बच जाएगा, तो दो ना अठारह। अब बताइए दो से कटेगा नहीं कटेगा, क्यों? क्योंकि लास्ट में जीरो दो चार छः आठ होना चाहिए, लेकिन लास्ट में यहाँ पर कितना है नौ। अब देखते हैं तीन से कटेगा या नहीं, तो देखिए सात और दो नौ, हमने बताया जब इन अंकों का अगर जोड़ तीन से कट जाए तो वह संख्या तीन से कट जाएगी, तो सात और दो नौ और नौ कितना होता है अट्ठारह, तो ये तीन से कट जाएगा, इसका मतलब ये भी सवाल जो है तीन से कट जाएगा। अब तीन का पहाड़ा पढ़िए, तीन दूना, तीन दूना कितना होता है छः, तो इसमें कुछ बच जाएगा, एक बचेगा, तो कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा, तीन चक्कू बारह, कट गया। अब तीन तीन नौ, फिर तीन से कट काटेंगे तो तीन नौ आठ चौबीस, तो ये पूरा पूरा कट गया।
अब तीन को उतारेंगे, तीन एक कम तीन, फिर तीन से काटने जा रहे हैं, तीन दूना छः, तीन दूना छः, तो इसमें कितना बचा, अभी एक नहीं बचा, आठ है ना, तीन दूनी छः, यानी कितना बचा दो, इक्कीस हो गया, दो यहाँ इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस, फिर तीन से काटेंगे तो आ जाएगा तीन नौ सत्ताईस, फिर तीन से काटेंगे तीन तिया नौ, फिर तीन से काटेंगे एक। अब देखिए इसमें जोड़ा बनाया जाता है, देखिए एक दो तीन इस प्रकार से, या फिर यहाँ पर न जोड़ा लगाएं तो बाद में यहाँ पर नीचे लिख लें। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ, तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन। अब ये इसके गुणनखंड है, गुणनखंड मतलब अगर इसकी गुणा की जाए तो यही आएगा। देखिए कैसे, तीन तिया, चाहे यहाँ पर समझ लीजिए, तीन तिया नौ, नौ त्रुक सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी तिया दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस तिया सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस दूना चौदह सौ अट्ठाईस, चौदह सौ अट्ठाईस दूना उनतीस सौ सोलह, उनतीस सौ सोलह दूना अट्ठावन सौ बत्तीस, अट्ठावन सौ यानी ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ। ये क्या है, इसकी गुणनखंड है। अब जब हम वर्गमूल का निशान लगा देंगे, ठीक, यानी हम अब क्या क्या ज्ञात करने जा रहे हैं, वर्गमूल, तो इधर भी वर्गमूल का निशान लगा देंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन। अब देखिए अभी हल नहीं किया है, ये भी ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ लिखा है, ये भी ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ लिखा है। जब वर्गमूल का निशान हटाएंगे तब दो दो का जोड़ा बनाकर एक एक संख्या उसमें से निकाल लिया थी। तो इसमें से दो एक निकल आया, इसमें से एक निकाल लेंगे, इसमें से एक निकाल लेंगे, इसमें से एक निकाल लेंगे और इसमें से एक निकाल लेंगे। तो आ गया हमारा दो दूना चार, या इधर से गुणा कर लें, तीन तीन नौ तो सत्ताईस दूना चौवन, चौवन दूना एक सौ आठ। तो एक सौ आठ जो लिखेंगे वो किसका लिखेंगे, प्लस माइनस का, यानी ये हमारा आंसर आ जाएगा एक सौ आठ, यानी चार हज़ार नौ सौ। तो इसका जब वर्गमूल निकालेंगे तो लास्ट में देखिए दो यानी जीरो है तो दो से काटेंगे, दो दूना चार, कट गया ना, तो अब आ जाएगा दो चक्कू आठ, इसमें एक बच गया, दस हो गया, दो पंचे दस, लास्ट वाला जीरो उतार दिया। फिर दो से काटेंगे, दो एक कम दो, दो दूना चार, अब ये तो कट चुका ना। अब यहाँ पर बात करते हैं, दो दूना चार, इसमें बचा एक, दो पंचे दस, अब दो से नहीं कटेगा, अब कितने से कटेगा, पाँच से देख, तीन से, तीन से देखिए एक और दो कितना होता है, तीन, तीन दो पाँच, पाँच चार, पाँच पाँच दस, यानी तीन से तो नहीं कटेगा क्योंकि दस जो है तीन से नहीं कट रहा है, यानी ये भी तीन से नहीं कटेगा। आप चार से नहीं कटेगा, पाँच से, पाँच दूनी दस, इसमें कितना बच जाएगा, दस लिखेंगे जब तो दो बचा, यानी ये कितना हो गया बाईस, पाँच चक्कू बीस, फिर दो बच जाएगा पचम पच्चीस। फिर बात करते हैं पाँच से, पाँच चक्कू बीस, इसमें बच जाएगा बीस, जब लिखेंगे नीचे तो चार बच जाएगा तो हो जाएगा पैंतालीस, पाँच नौ पैंतालीस। अब ये उनचास किससे कट रहा है? सात से, तो हो जाएगा सात और ये सात। अब देखना अच्छे से, चार हज़ार नौ सौ जो लिखा है तो इधर ये जो लिखने जा रहे हैं दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे सात गुणे सात, तो ये क्या है? गुणनखंड है। और जब वर्गमूल का निशान लगा देंगे, ये हो गया वर्गमूल, तो ये भी दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे सात गुणे सात। तो देखिए ये अगर चार हज़ार नौ सौ लिखा है तो ये भी चार हज़ार नौ सौ ही लिखा है। और जब वर्गमूल का निशान हटाएंगे तब प्रत्येक में से एक संख्या निकाल लेंगे, ठीक। दो पंचे दस सत्ते सत्तर, तो प्लस माइनस का सत्तर आ गया आंसर, ठीक। अब बात करने जा रहे हैं सैंतालीस जीरो नवासी की, चार हज़ार सॉरी सैंतालीस हज़ार नवासी की। तो इसमें देखिए अच्छे से समझना, दो से तो कट नहीं रहा है क्योंकि लास्ट में कितना है नौ। तीन से देखते हैं, सात चार ग्यारह, आठ उन्नीस, उन्नीस और नौ अट्ठाईस, तो अट्ठाईस भी जो है तीन से नहीं कटेगा। तो चार पाँच छः सात से देखते हैं, तो सात छः बयालीस, तो जब यहाँ पर बयालीस लिखेंगे तो कितना बच जाएगा? सैंतालीस में से बयालीस गया पाँच, तो ये हो जाएगा पचास, तो सात सत्ते उनचास, कितना बचेगा पचास में से उनचास गया एक, ये हो गया अट्ठारह, तो सात दूनी चौदह, तो अठारह में से चौदह गया चार, वो यानी उनचास हो गया, सात सत्ते उनचास। अब सात से फिर करने जा रहे हैं, सात नवा तिरसठ, सात नवा तिरसठ, तो कितना बचेगा चार, यानी कि कितना हो गया बयालीस। जब चार लिखेंगे इसके आगे, सात छंग बयालीस, सात एक कम सात। अब ये जो देखिए नौ सौ इकसठ है, ये सिर्फ और सिर्फ इकतीस से कटेगा, बीच में कोई संख्या से नहीं कटेगा। तो जब इकतीस से काटेंगे तो इकतीस तिया तिरानवे, देखिए इकतीस तिया कितना होता है, तीन एक कम तीन, तीन तिया नौ, तिरानवे, तो छियानवे लिखा है, तो तिरानवे में छियानवे से तिरानवे जाएगा तो तीन बचेगा, तो तीन यहाँ पर लिखेंगे तो एक इकतीस हो गया, इकतीस एक कम इकतीस। अब इकतीस से जब काटेंगे तो आ जाएगा एक। अब अच्छे से समझिए, सैंतालीस जीरो नवासी के गुणनखंड होंगे सात गुणे सात गुणे इकतीस गुणे इकतीस, तो ये तो है गुणनखंड। और जब हम इधर लगाएंगे किसका निशान, वर्गमूल का, तो इधर भी वर्गमूल का निशान लगा दिया, सात गुणे सात गुणे इकतीस गुणे इकतीस, ठीक। अब देखिए अच्छे से, जब ये वर्गमूल का निशान हटाएंगे तो प्रत्येक जोड़े में से एक संख्या लिख लेंगे। तो सात एक कम सात, सात त्रुक इक्कीस, यानी दो सौ सत्रह आ गया, वो भी किसका, प्लस माइनस का, ठीक, क्योंकि प्लस माइनस आप समझ गए किस लिए लिखा जाता है।
गुणनखंड भी से निम्नांकित के धनात्मक वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो देखिए अभी तक जो संख्या थी सिंगल थी, अब यहाँ पर बटे में भी संख्या है, तो अलग अलग निकाल लेंगे। देखना अच्छे से समझना, इस 625 का पहले निकाल लें अगर, तो इसको हम काटेंगे, दो से नहीं कटेगा, तीन से, छः दो आठ पाँच तेरह, यानी तेरह तीन से नहीं कट रहा है, तो पाँच से देखते हैं, तो पाँच या कम पाँच कितना बच जाएगा इसमें एक, तो ये हो जाएगा बारह, पाँच दूनी दस, फिर बच गया दो, पचम पच्चीस। अब देखिए पाँच से काट रहे हैं इसको, ठीक, तो पाँच दूनी दस कितना बचा दो, पचम पच्चीस। अब पाँच से काटेंगे तो आ जाएगा पचम पच्चीस, फिर आ जाएगा पाँच सिक्स, ठीक। अब देखिए अच्छे से 625 के गुणनखंड बनेंगे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, ये 625 के गुणनखंड हैं। अगर वर्गमूल लगा दें 625 का वर्गमूल तो आ जाएगा पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच। अब इधर वर्गमूल का निशान लगा दिया गया। अब देखिए ये जब बाहर आएगा वर्गमूल का निशान हटेगा तब आ जाएगा प्रत्येक में से इसमें से एक निकाल लेंगे और इसमें से एक एक निकाल लेंगे, यानी आ गया हमारा पच्चीस। अब पच्चीस किसका है, ऊपर वाले 625 का आया। अब बचा कितना भी हमारा बारह सौ छियानवे बचा, ठीक। अब इसको देखिए सबसे पहले दो से काटेंगे, दो छाक बारह, तो बारह गया कट। अब नौ पर दो चक्कू आठ, इसमें से एक बच गया, सोलह हो गया, दो आठ सोलह, फिर दो से काटेंगे, दो तिया छः, दो दूना चार, दो चक्कू आठ, फिर दो से काटेंगे जब दो एक कम दो, दो छाक बारह, दो दूना चार। अब दो से काटेंगे, दो आठ सोलह, दो एक कम दो, अब दो से नहीं कटेगा, तीन से, तीन दूनी छः, कितना बचा दो बच जाएगा इक्कीस, तीन से इक्कीस। अब तीन से काटेंगे तो आ जाएगा तीन नौ सत्ताईस, फिर तीन से काटेंगे तो आ जाएगा तीन तीन नौ, अब तीन से काटेंगे आ गया एक, तो जब बारह सौ छियानवे, ठीक, इधर लिखेंगे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, तो ये क्या है इसका गुणनखंड। अगर वर्गमूल इधर लगा देंगे तो वर्गमूल का निशान इधर भी लगाएंगे। अब जब बाहर वर्गमूल का निशान हटाएंगे तो प्रत्येक जोड़े में से एक संख्या निकाल लेंगे, ठीक, इसमें से तीन और इसमें से तीन, तो आ गया दो दुना चार, तिया बारह, तिया छत्तीस। तो अब देखिए यहाँ पर था 625 बटे बारह सौ छियानवे, ठीक, इसका मतलब क्या है अच्छे से समझिए, 625 बटे बारह सौ छियानवे का जब वर्गमूल निकालेंगे तो ये आ जाएगा 625 का आया ऊपर 25 और नीचे कितना आया 36, यानी ये हमारा आंसर हो जाएगा पच्चीस बटे छत्तीस आंसर हो जाएगा, ठीक। अब बात करते हैं सेकेंड पार्ट की, पाँच सौ उनतीस बटे एक सौ छियानवे। तो सबसे पहले तो हम पाँच सौ उनतीस निकालेंगे, तो अब देखिए ये किसी भी संख्या से नहीं कट रहा, सिर्फ तेईस से कट रहा है डायरेक्ट। तो आ जाएगा देखिए तेईस दूना छियालीस बचा छः, तेईस तिया उनहत्तर, फिर तेईस से काटेंगे तो भी आ गया एक, ये तो सिर्फ तेईस से कट गया। तो पाँच सौ उनतीस लिखा हमने, और ये तेईस गुणे तेईस क्या है, इसका गुणनखंड। जब इधर वर्गमूल का निशान लगा देंगे तो इधर भी। अब इसका क्या है, जोड़ा बन के आ गया बाहर, सिर्फ एक संख्या यानी तेईस आ गया, ये तेईस आया सिर्फ अभी, ठीक। अब बात करते हैं एक सौ छियानवे की, एक सौ छियानवे की, तो ये सबसे पहले दो से काटेंगे इसको, तो आ जाएगा दुनाम अठारह, दुनाम अठारह बचा एक, दो आठ सोलह, फिर दो से जब काटेंगे तो आ जाएगा दो चक्कू आठ, दुनाम अठारह। अब इसको सात से काटेंगे तो आ जाएगा सात सत्ते उनचास, फिर जब सात से काटेंगे तो कट जाएगा। अब देखिए एक सौ छियानवे का आ जाएगा दो गुणे दो गुणे दो सात गुणे सात, तो ये क्या है, गुणनखंड है। तो जब इधर वर्गमूल का निशान लगा देंगे तो इधर भी, तो जब वर्गमूल का निशान हटाएंगे तो प्रत्येक जोड़े में से एक आ जाएगा, यानी ये कितना आ गया चौदह। तो जब सवाल किस रूप में था, अच्छे से समझना, सवाल था हमारा पाँच सौ उनतीस बटे एक सौ छियानवे, तो इसका जब वर्गमूल निकालेंगे तो पाँच सौ उनतीस का कितना आया था तेईस, और इसका कितना आया चौदह। अब देखिए ये उत्तरमाला में नहीं लिखा है, क्यों नहीं लिखा है, क्योंकि नीचे छोटी संख्या इससे भाग हो जाएगा। तो जब हम चौदह से भाग देंगे, कहीं रब पर दे दे, दे देना, तो देखिए चौदह से जब हम भाग देंगे तेईस को तो आ जाएगा चौदह एक कम चौदह, तो तेरह में से चार गया नौ, यानी एक सही नौ बटे चौदह, यानी हमारा आंसर आ जाएगा एक सही नौ बटे चौदह, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं चार सही उनतीस बटे चार सही वन चार बटे चार सही उनतीस बटे उनचास। तो इसमें क्या होता है, इसकी इसकी गुणा होती है और फिर इसको जोड़ा जाता है। तो पहले तो इसकी इसकी गुणा होगी, चार नौ छत्तीस और चार चक्कू सोलह और तीन उन्नीस, चार नौ छत्तीस के छः हासिल आया तीन, चार चक्कू सोलह तीन उन्नीस, और फिर ये क्या होगा उनतीस जुड़ जाएगा। बटे में क्या होता है पूरा लिखा जाता है, यानी इसकी इसकी गुणा फिर इसको जोड़ा जाता है। तो ये आ जाएगा ऊपर नौ छः पंद्रह, नौ दो ग्यारह एक बारह, दो सौ पच्चीस बटे उनचास। तो सबसे पहले हम निकालेंगे दो सौ पच्चीस का, तो ये तीन से देखिए कट रहा है, तीन सत्ते इक्कीस, बचा कितना एक, तो ये हो गया पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह, फिर तीन से काटेंगे, तीन दूनी छः, कितना बचा एक, तीन पच्चे पंद्रह। अब इसको पाँच से काटेंगे, पचम पच्चीस, ठीक। तो ये आ गया दो सौ पच्चीस का कित, देखिए दो सौ पच्चीस हमने लिखा और इधर लिखा तीन गुणे तीन गुणे पाँच गुणे पाँच, तो ये क्या है गुणनखंड। अगर वर्गमूल निकालना है तो इधर वर्गमूल का निशान लगा देंगे, इधर भी लगा देंगे, तो ये हो जाएगा तीन गुणे पाँच, यानी कितना आ गया पंद्रह आया, ठीक। अब उनचास का तो हमको डायरेक्ट पता है कि उनचास सिर्फ किससे कटेगा, सात से, सात सत्ते उनचास, सात सत्ते उनचास, यानी उनचास का जो वर्गमूल है सात गुणे सात, यानी आंसर आ गया सात। तो आंसर किस, देखिए इस रूप में था चार सही उनतीस बटे उनचास। तो इसका वर्गमूल जब निकालेंगे तो देखिए ये टोटल गुणा होके आई थी तो ऊपर आया कितना पंद्रह इसका, और ये जो उनचास इसका कितना है सात। अब देखिए उस रूप में लिखेंगे जिस रूप में ये लिखा है, नीचे देखिए छोटी संख्या है तो सात से जब भाग देंगे सात दूनी चौदह, यानी भाग देकर देख लीजिए सात को पंद्रह से, सात दूनी चौदह बचा एक, तो दो सही एक बटे सात, दो सही एक बटे सात, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तीसरा पार्ट तेईस सही छब्बीस बटे एक सौ इक्कीस। तो सबसे पहले तो हम गुणा करेंगे तेईस और एक सौ इक्कीस की, तब आएगा हमारा दो हज़ार सात सौ तिरासी, दो हज़ार सात सौ तिरासी। इसकी कैलकुलेटर से हमने गुणा कर रखी है। और फिर इसमें क्या करना है, इसकी इसकी गुणा करेंगे, फिर इसको जोड़ेंगे यानी छब्बीस, ठीक, फिर बटे में लिखेंगे एक सौ इक्कीस, तब ये आएगा ऊपर वाली संख्या जोड़ने पर आई है हमारी अट्ठाईस जीरो नौ, अट्ठाईस जीरो नौ बटे एक सौ इक्कीस। अब अट्ठाईस जीरो नौ का निकाल देंगे और एक सौ इक्कीस का निकाल देंगे, तो अट्ठाईस जीरो नौ का जब हम निकालेंगे तो सब ये सिर्फ और सिर्फ तिरपन से कट रहा है इत्तेफाक से, तो तिरपन यहाँ पर भी आ जाएगा, तिरपन और तिरपन की गुणा अट्ठाईस जीरो नौ होता है, फिर तिरपन से ही भाग देंगे तो आ जाएगा हमारा एक, ठीक। तो अब देखते हैं अट्ठाईस जीरो नौ का वर्गमूल जब कहेंगे तो तिरपन गुणे तिरपन, यानी वर्गमूल का निशान अभी लगा है, यानी इसका आंसर आ गया तिरपन। कितना आ गया? तिरपन आ गया, सिर्फ अट्ठाईस जीरो नौ का। और एक सौ इक्कीस का तो हमको पता ही है, ये सिर्फ और सिर्फ ग्यारह से कटेगा, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह कम ग्यारह, और ये आ गया ग्यारह, यानी एक सौ इक्कीस का होता है ग्यारह गुणे ग्यारह, और जब इधर वर्गमूल लगा देंगे तो इधर भी लग गया, यानी इसका आ गया ग्यारह। अब आंसर की बात करेंगे तो तेईस सही छब्बीस बटे एक सौ इक्कीस का जो वर्गमूल निकालेंगे तो ये आ जाएगा तिरपन और इसका आ जाएगा ग्यारह। अब देखिए ग्यारह नीचे छोटी संख्या है तो इससे जब भाग दे देंगे तो आ जाएगा ग्यारह पचे पचपन ज़्यादा हो जाएगा, ग्यारह चौक चौवालीस, कितना बचा इसमें नौ बचेगा, चार से ही नौ बटे ग्यारह आंसर हो जाएगा। फिर देखते हैं ये वाला संख्या है जो पचहत्तर वाला, पचहत्तर सही छियालीस बटे उनचास, तो जब उनचास और पचहत्तर की गुणा करेंगे तब आएगा हमारा तीन हज़ार छः सौ पचहत्तर, तीन हज़ार छः सौ पचहत्तर, फिर जोड़ेंगे कितना छियालीस बटे उनचास, तो जब उसको जोड़ने पर हमारा आ जाएगा तीन हज़ार सात सौ इक्कीस बटे उनचास। तो सबसे पहले तो हम तीन हज़ार सात सौ इक्कीस का निकालेंगे, तीन हज़ार सात सौ इक्कीस तो इसका भी इत्तेफाक से सिर्फ और सिर्फ इकसठ से कट रहा है, इसके अलावा कोई संख्या से नहीं कट रहा है। ठीक, अब देखिए डायरेक्ट इकसठ से हमको पता कैसे चला, इसके लिए क्या करेंगे, जब इसकी अगली प्रश्नावली पढ़ोगे तब यहाँ पता चल जाएगा कि आंसर कैसे पता चल जाता है कि इकसठ से कटेगा, क्योंकि इकसठ अभाज्य है, इसके अलावा किसी से भी नहीं कट रहा है। तो लिखेंगे सैंतीस इक्यासी का गुणनखंड हो जाएगा इकसठ गुणे इकसठ, और जब बात करते हैं वर्गमूल का तो आ जाएगा सिर्फ इकसठ। और उनचास का तो हमको पता ही है, उनचास का कितना होता है, सात से काटेंगे, ठीक, तो यानी उनचास का गुणनखंड हो गया सात गुणे सात, और वर्गमूल अगर कहें तो सिर्फ और सिर्फ आंसर होगा सात। तो आंसर कितना लिखेंगे, देखिए इतना पचहत्तर सही छियालीस बटे उनचास का वर्गमूल अगर बात करें तब होगा हमारा इकसठ बटे सात। अब सात से जब हम भाग देंगे इकसठ को, ठीक, तो सतवट छप्पन कितना बच जाएगा, पाँच, जो बचेगा वो वहाँ ऊपर लिख देते हैं, और जिससे भाग दिया था यानी आठ से ही पाँच बटे सात, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तीसरा कह रहा है एक बाग में आम के 2304 पेड़ हैं और प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितनी की बाग में पंक्तियां, तो बाग में कुल कितनी पंक्तियां हैं। तो देखिए हम इसका सबसे पहले वर्गमूल निकालेंगे। तो देखिए ए 2304, तो जब इसको हम दो से काटेंगे तो दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो पंचे दस, दो दूना चार। फिर जब दो से काटेंगे तो दो पंचे दस, एक बचा, दो सत्ती चौदह, एक दो छाक बारह। फिर दो से काटेंगे तो दो दूना चार, दो आठ सोलह, दो आठ सोलह। फिर दो से जब काटेंगे तो आ जाएगा दो एक कम दो, दो चक्कू आठ, दो चक्कू आठ। फिर जब हम दो से काटेंगे तो आ जाएगा दो सत्ती चौदह, दो दूना चार। फिर दो से काटेंगे तो आ जाएगा दो तीन छः, दो छाक बारह। फिर दो से जब काटेंगे तो दो अठारह। फिर जब दो से काटेंगे तो आ जाएगा दो नाम अठारह। फिर तीन से काटेंगे तो आ जाएगा तीन। फिर तीन से काटेंगे तो आ जाएगा एक। तो ये आ गया हमारा 2304। जब इसका वर्गमूल निकालेंगे तो देखिए जोड़ा बना लेंगे एक दो तीन चार, इस प्रकार से दो गुणे दो गुणे दो गुणे एक दो तीन चार, चार जोड़े हैं दो के और तीन, तो दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह तिया अड़तालीस, यानी 2304 का जो वर्गमूल आया वो हमारा 48 आ गया। तो अब जो 48 यहाँ पर आया तो इसका मतलब देखिए कह रहा है कुल कितनी पंक्तियाँ हैं। तो बात जब हम पंक्तियों की करेंगे तो पंक्तियों की संख्या जो होगी वो हमारी 48 होगी। और प्रत्येक पंक्ति में पेड़ कितने होंगे, ठीक, प्रत्येक पंक्ति में पेड़, प्रत्येक पंक्ति में पेड़ भी अड़तालीस अड़तालीस होंगे, क्योंकि सवाल कह रहा है प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितने की बाग में पंक्तियां, तो जितनी पंक्तियां हैं प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं। ये हमारा आंसर हो जाएगा। एक सेना नायक ने अपनी सेना को टोलियों में इस प्रकार विभाजित किया कि प्रत्येक टोली में उतने ही सैनिक हैं जितनी की कुल टोलियां थी, जितने टोलियां थी उतने ही सैनिक थे। यदि उस सेना में कुल 6561 सैनिक थे तो प्रत्येक टोली में कितने सैनिक थे? तो देखिए इसका जब हम वर्गमूल निकालेंगे 6561 का, तो सबसे पहले हम काटेंगे तीन से, तो आ जाएगा तीन दूनी छः, क्योंकि लास्ट में एक है तो दो से तो कटेगा नहीं। तीन दूनी छः, तीन एक कम तीन, तीन वट चौबीस, दो तीन सत्ते इक्कीस। फिर तीन से काटेंगे तो तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूनी छः, तीन नौ सत्ताईस। फिर तीन से काटेंगे तो तीन दूनी छः, तीन चक्कू बारह, तीन तिया नौ। फिर तीन से काटेंगे तो तीन वट चौबीस, तीन एक कम तीन। फिर तीन से काटेंगे तो तीन दूनी छः, दो तीन सत्ते इक्कीस। फिर तीन से काटेंगे तो आ जाएगा नौ। फिर तीन से काटने पर आएगा तीन, फिर तीन से काटने पर आ गया एक। तो अब हम बात करते हैं छः हज़ार पाँच सौ इकसठ, ठीक। इसका गुणनखंड देखिए कितना होगा, तीन गुणे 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 तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो देखिए छः हज़ार पाँच सौ इकसठ का ये क्या है, गुणनखंड है। और जब हम इधर वर्गमूल का निशान लगा देंगे, ठीक, या हम यहाँ पर जब वर्गमूल का निशान लगा देंगे तो ये भी हमारा वर्गमूल का निशान लग जाएगा, यानी छः हज़ार पाँच सौ इकसठ का वर्गमूल आ जाएगा तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, तीन तिया नौ, त्रुक सत्ताईस, तिया इक्यासी, यानी इक्यासी आ गया। यानी टोलियाँ, तो प्रत्येक टोली में कितने सैनिक थे, तो लिखेंगे प्रत्येक टोली में सैनिक, तो प्रत्येक टोली में सैनिक थे हमारे इक्यासी। और टोलियाँ कितनी थी, तो टोलियाँ हमारी थी इक्यासी ही टोलियाँ थी, ठीक, क्योंकि सवाल कह रहा है जितनी की कुल टोलियाँ थी, यदि उस, देखो प्रत्येक टोली में उतने ही सैनिक थे जितनी की कुल टोलियाँ थी, तो प्रत्येक टोली में सैनिक इक्यासी और टोलियाँ कितनी थी इक्यासी। ये हमारे आंसर हो जाएंगे। एक सेनानायक अपने जवानों को पंक्तियों में खड़ा करके एक वर्ग बनवाता है। बाद में उसे ज्ञात होता है कि 60 जवान शेष रह जाते हैं। यदि उसके पास कुल 8160 जवान थे तो बताइए कि प्रत्येक पंक्ति में सेनानायक ने कितने जवान खड़े किए थे। तो देखिए कुल जवान थे 8160, जिसमें 60 जवान शेष रह गए, यानी कुल खड़े जवान कितने थे। देखिए हम जब हल करेंगे तो कुल जवान, तो कुल जवान थे हमारे 8160। तो शेष जवान कितने रह गए? शेष जवान जो खड़े नहीं किए गए थे वो थे हमारे 60। तो खड़े जवान कितने थे? कुल जवान थे इतने, और खड़े जवान कितने थे? खड़े जवान, तो खड़े जो जवान थे हमारे 8160 थे कुल, उसमें से 60 जो खड़े शेष रह गए, तो यानी कुल खड़े जवान थे हमारे आठ हज़ार सौ, आठ हज़ार सौ। तो अब हम बात करते हैं, यहाँ पर कह रहा है यदि उसके पास कुल 8160 जवान थे तो बताइए कि प्रत्येक पंक्ति में सेना नायक ने कितने जवान खड़े किए थे, और पंक्तियों में खड़ा करके एक वर्ग बनवाता है। अब देखिए 8100 थे, तो अब देखिए इसका जब हम वर्गमूल निकालेंगे 8100 का, तो सबसे पहले जब हम दो से काटेंगे तो आ जाएगा दो चक्कू आठ, और देखिए यहाँ पर जब दो पंचे दस काटेंगे, अब देखिए ये कितना आया 450। तो ये हमारा गलत है, क्यों? क्योंकि 8100 को जब हम दो जगह बांटेंगे तो कितना आएगा 4050 आएगा। ठीक, आठ दो चक्कू आठ, फिर जब दो संख्या साथ में उतारेंगे, या जैसे मान लो भाग देते हैं अभी हम आठ एक जीरो जीरो, दो चक्कू आठ, तो आठ गया कट, अब एक उतारा ना, तो एक तो, तो अब हमारा भाग नहीं होगा, एक साथ कितनी संख्या है, दो संख्या उतारेंगी, इसलिए जीरो बढ़ गया, दो पंचे दस, अब जीरो बाद में ये उतारेंगे और जीरो से कट गया, तो यह आ गया हमारा। फिर दो से काटेंगे तो दो दूना चार, दो दूना चार, दो पंचे दस। अब देखिए हमारा दो से नहीं कटेगा, तीन से देखते हैं, पाँच दो सात दो नौ, यानी तीन से कट जाएगा, तीन छाक अठारह, दो तीन सते इक्कीस, तीन पच्चे पंद्रह, फिर तीन से काटेंगे तो तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तीन पच्चे पंद्रह। अब देखिए तीन से भी कट रहा है, तीन सते इक्कीस, तीन पच्चे पंद्रह, फिर तीन से काटेंगे, तीन दूनी छः, तीन पच्चे पंद्रह, अब तीन से नहीं कटेगा तो आ जाएगा हमारा पाँच से काटने पर पचम पच्चीस, फिर पाँच से काटने पर एक। तो अब हम बात करेंगे जब आठ हज़ार एक सौ की, तो दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे पाँच गुणे पाँच, तो ये क्या है इसके गुणनखंड। जब हम इधर वर्गमूल का निशान लगाएंगे तो इधर भी हमारा वर्गमूल का निशान लग जाएगा। तो आठ हज़ार सौ का वर्गमूल जो होता है दो तीन तीन पाँच, दो तीन तीन पाँच, यानी दो दून तेरह छः, छः ते अठारह, अठारह पंचे नब्बे, यानी कितना आ गया नब्बे। तो अब यहाँ पर हमसे पूछ रहा है प्रत्येक पंक्ति में सेना नायक ने कितने जवान खड़े किए थे। तो देखिए प्रत्येक पंक्ति, प्रत्येक पंक्ति में जवान, प्रत्येक पंक्ति में कितने जवान थे? नब्बे। और पंक्तियों की बात करें हम तो पंक्तियां भी हमारी थी, पंक्तियों की संख्या, तो पंक्तियों की संख्या भी हमारी नब्बे ही थी, ठीक, यानी नब्बे पंक्तियां थी और प्रत्येक पंक्ति में नब्बे नब्बे सैनिक थे। ये हमारा आंसर हो जाएगा। छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 1890 में गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण हो जाएगा। तो देखिए 1890 का हम गुणनखंड निकालेंगे तभी आपको हम इसमें कुछ खास चीज़ें देखेंगे। आप दो से भाग करेंगे, दुनाम अठारह, दो चक्कू आठ, दो पंचे दस। अब दो से तो कटेगा नहीं। अब देखिए तीन से काटेंगे, नौ पाँच चार नौ, नौ नौ अठारह, यानी तीन से कट जाएगा। तीन तीन नौ, तीन एकम तीन, तीन पच्चे पंद्रह। फिर तीन से काटेंगे, तीन एकम तीन और तीन पच्चे पंद्रह। अब देखिए यहाँ पर जीरो आएगा, क्यों? क्योंकि जब तीन से भाग देंगे तीन सौ पंद्रह को तो तीन एकम तीन, फिर जब पंद्रह एक साथ उतारेंगे यानी क्या करेंगे, जीरो बढ़ा देंगे यहाँ पर, फिर तीन पच्चे पंद्रह। अब तीन से फिर काटेंगे तो देखिए तीन तिया नौ, तीन पच्चे पंद्रह। अब जब हम पाँच से काटेंगे तो आ जाएगा हमारा पाँच सत्ते पैंतीस, और फिर सात से काटेंगे तो आ जाएगा हमारा एक। अब देखिए ये जो है सवाल, ये थोड़ा कठिन सवाल है। अब अगर हम बात करते हैं छोटे से सवाल की, जैसे बत्तीस है, तो क्या ये हमारा पूर्ण वर्ग है? नहीं है, ठीक, बत्तीस हमारा पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो इसको जब हम दो से काटेंगे तो देखिए दो से काटेंगे सोलह, फिर दो से काटेंगे तो आ जाएगा दो आठ सोलह, फिर दो से काटेंगे तो आ जाएगा चार, फिर दो से काटेंगे दो, फिर दो से काटेंगे तो एक आ गया। अब देखिए इसमें ये जोड़ा बनना है, सिर्फ कौन नहीं बनना है, दो। तो या तो फिर हम दो से इसमें गुणा कर दें, ठीक, बत्तीस में अगर हम दो से गुणा कर दें तो ये जो चौंसठ संख्या होगी ये इसका पूर्ण वर्गमूल निकल जाएगा, आठ आ जाएगा। या फिर हम बत्तीस में भाग कर दें, ठीक, बत्तीस में दो से भाग कर दें तो आ जाएगा बत्तीस को जब हम दो से भाग करेंगे तो आ जाएगा सोलह, जिसका वर्गमूल निकल जाएगा कितना आ जाएगा, चार। तो यहाँ पर अच्छे से समझिए, जिसका जोड़ा नहीं बनेगा उसी से या तो फिर हम भाग करें और या फिर उसी से गुणा कर दें, ठीक। तो अब इसी में भी क्या है, जोड़ा किसका किसका नहीं बनना है, देखिए तीन का तो बन गया, एक तीन का बना है सिर्फ, दो का नहीं बना है और तीन का नहीं बना है, पाँच का नहीं बना है, सात का नहीं बना है। तो या तो फिर इस संख्या से जिसका जोड़ा ना बने उससे या तो फिर हम भाग कर दें और या फिर उसी से गुणा कर दें। अब देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं बत्तीस, और इसमें अगर मान लो पाँच तीन से गुणा कर दें, बत्तीस तीन देखिए छियानवे, मान लो अगर ये छियानवे संख्या होती है, ठीक, तो मान लो यहाँ पर हम तीन से काट देंगे, ये आ गया हमारा छियानवे। तो अब देखिए तीन से काटने पर आ गया छियानवे। अब ये अगर सवाल होता तो देखिए ये दो दो का ये तो जोड़ा बन ही गया, अब बचा कौन, तीन दूना छः यानी दो तिया छः। तो या तो फिर छियानवे में ठीक, छः छियानवे में छः से गुणा करो तब पूर्ण वर्ग वो वर्गमूल हो जाएगा, या फिर छियानवे में छः से भाग करो तो आ जाएगा सोलह, ये आ जाएगा चार। समझ गए? तो इसी प्रकार से हम बात करेंगे इसमें भी। तो इसमें क्या है, देखिए किसका किसका जोड़ा नहीं बनना है, दो है, तीन है, और ये पाँच है और ये सात है। ये वो संख्या है जिसका जोड़ा इसमें नहीं बनना है। तो दो तीन पाँच छक्का तीस सत्ते दो सौ दस। तो दो सौ दस संख्या से या तो फिर इसमें हम गुणा कर दें या फिर दो सौ दस संख्या से इसमें भाग कर दें तो हमारा गुणनफल जो होगा वो पूर्ण वर्ग आ जाएगा। तो लिखेंगे अतः 210 वह संख्या है, अतः 210 वह संख्या है जिसे 1890 में गुणा करने पर, गुणा करने पर जो गुणनफल आएगा, गुणनफल जिससे 1890 में गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण वर्ग हो जाएगा, गुणनफल पूर्ण वर्ग हो जाएगा। कह रहा है वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 9408 में भाग देने पर भागफल पूर्ण वर्ग होगा। तो देखिए जब इसको हम हल करेंगे 9408, तो इसको हम सबसे पहले देखिए 8 लिखा है तो दो से काटेंगे तो दो पंचे दस ज़्यादा हो जाएगा, दो चक्कू आठ, दो सत्ती चौदह, दो चक्कू आठ। फिर दो से काटेंगे जब हम तो आ जाएगा दो दूना चार, दो तीन छः, दो पंचे दस, दो दूना चार। फिर दो, दो से काटेंगे दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो सत्ती चौदह, दो छाक बारह। फिर दो से काटेंगे जब तो पंचे दस, दो आठ सोलह, दो आठ सोलह, दो दूना चार, दुनाम अठारह, दो चक्कू आठ। फिर दो से काटेंगे दो एक कम दो, दो चक्कू आठ, दो सत्ती चौदह। अब देखिए आप दो से नहीं कटेगा तो हम इसको काटेंगे तीन से, पाँच एक चार, तीन चक्कू बारह, तीन नौ सत्ताईस। अब देखिए सात से काटेंगे तो सात सात। अब देखिए यहाँ पर दो का जोड़ा बनना है, ये दो का जोड़ा बनना है और ये सात का जोड़ा बनना है। सिर्फ जोड़ा किसको नहीं बनना है, तीन का नहीं बनना है। तो या तो फिर हम तीन से गुणा कर दें और या फिर तीन से भाग कर दें। देखिए चौरानवे जीरो आठ को अगर हम तीन से भाग कर दें, ठीक, तो देखिए कितना आएगा, तीन तिया नौ और तीन एक कम तीन, तीन तिया नौ और तीन छक अठारह, इकतीस सौ छत्तीस आएगा, जिसका पूर्ण वर्गमूल निकल जाएगा। पूर्ण वर्गमूल कितना आ जाएगा, लगभग छप्पन आ जाएगा, ठीक। अब देखिए इकतीस सौ यानी पूर्ण वर्गमूल हो जाता है, या फिर चौरानबे जीरो आठ में हम तीन से गुणा कर दें, ठीक। अगर तीन से हम गुणा कर दें तो आ जाएगा तीन वट चौबीस, तीन चक्कू बारह, तीन नौ सत्ताईस और एक अट्ठाईस, यानी अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौबीस जिसका पूर्ण वर्गमूल हो जाएगा, ठीक। आए चाहे इतना। अब देखिए जिसका जोड़ा नहीं बनता है वर्गमूल में, या तो फिर उससे गुणा कर दें या फिर उससे भाग कर दें, लेकिन हमारा जो सवाल था वो कह रहा था सिर्फ भाग के बारे में। चौरानबे जीरो आठ में भाग देने से भागफल पूर्ण हो जाए, तो लिखेंगे अतः तीन वह संख्या है, अतः तीन वह संख्या है जिससे चौरानबे जीरो आठ में भाग देने पर, भाग देने पर जो भागफल होगा, भाग देने पर भागफल जो होगा, ठीक, पूर्ण वर्ग हो जाएगा, पूर्ण वर्ग हो जाएगा। Exercise2b the end. अगर वीडियो कहीं पर भी अच्छा लग जाए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। लाइक सब्सक्राइब करने के लिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।